Hello friends, pharma capital में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम रविंद्र है और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोड के बारे में। फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों का कमेंट मुझे आ रहा था कि सर सीरियल नंबर के बारे में थोड़ा सा बताएं, सीरियल नंबर कैसे जनरेट होते हैं, कैसे वर्क करते हैं और हमें किस कंट्री के लिए किस लिमिट्स का या किस टाइप का सीरियल नंबर यूज़ करना पड़ता होगा। अब फ्रेंड्स, इसमें क्वेश्चन आ जाता है कि सीरियल नंबर के भी टाइप होते हैं क्या? जी हाँ, सीरियल नंबर के भी टाइप होते हैं। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कुछ सीरियल नंबर जो है वो सीक्वेंस में होते हैं और कुछ होते हैं कि उसमें अल्फ़ाबेट और नंबरिंग मिक्स होता है, यानी उनका सीक्वेंस नहीं होता है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीरियल नंबर कैसे जनरेट्स होते हैं, कहाँ से जनरेट्स होते हैं, आखिर कौन सी कंपनी या कहाँ से हम उनको परचेस कर सकते हैं और आखिर इन सब की प्रोसीजर है क्या। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे कि सीरियल नंबर जनरेट कहाँ से होते हैं। So friends, serial number generate करने के लिए कुछ कंपनियां हैं जो कि सीरियल नंबर प्रोवाइड्स करती हैं और सीरियल नंबर का जो एक्सेस है वो थ्री पर्सन्स के पास होता है। फर्स्ट होता है हमारी जो रेगुलेटरी है, यानी कि जो बोर्ड्स है जहां से हम आ, इसका आदान प्रदान कर रहे हैं, यानी जो कंपनी जो इनको मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, यानी सीरियल नंबर क्रिएट कर रही है या जनरेट कर रही है। सेकंड, इसकी जो अथॉरिटी यानी एक्सेस होता है वो होता है गवर्नमेंट के पास। हमारा जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, यानी भारत सरकार यदि आप इंडिया से हैं तो, या फिर जिस आप कंट्री से हैं वहाँ का जो भी अथॉरिटी बोर्ड्स होगा Pharmaceutical Industry रिलेटेड, वो उसको कंट्रोल करता है, यानी उनके पास भी एक्सेस होता है सीरियल नंबर रिलेटेड। सेकंड और के बाद अब हम बात करें थर्ड की। सो फ्रेंड, थर्ड जो एक्सेस होता है वो होता है ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर, यानी कंपनी के ऊपर। लेकिन फ्रेंड्स, हर एक स्टेप्स पे इनकी जो एक्सेस है उनके लेवल और उनकी जो राइट्स हैं वो चेंजेस हो जाते हैं। जो गवर्नमेंट्स के राइट्स हैं, देन इसका जो एजेंसीज के राइट हैं और जो क्रिएटर यानी जनरेटर कंपनी है उनके जो राइट्स हैं, सबके राइट्स अलग अलग हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि आखिर ये तो हो गया कि भाई किस सीक्वेंस में सीरियल नंबर जनरेट होता है। अब हम बात करते हैं कि आखिर कौन-कौन सी कंपनियां हैं वर्तमान में जो कि Pharmaceutical Industries में सीरियल नंबर प्रोवाइड करती हैं। सो फ्रेंड, मोस्टली जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर एक तो रीट्रैक है, एक Retrak software and designing company भी है जो कि सीरियल नंबर भी प्रोवाइड करती है। प्रोपेक्स है, एसीजी है, ये तीनों के कैमरे हमें या सिस्टम्स भी मिल जाते हैं और ये हमें सीरियल नंबर भी जनरेट करके प्रदान करती हैं। और भी कंपनियां हो सकती हैं यदि आपकी ऑर्गेनाइजेशन में इनके अलावा किसी कंपनी के सीरियल नंबर आप यूज़ करते हैं, सो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें ताकि हमारे बाकी के जो कलीग्स हैं उनको भी एक बेटर इन्फॉर्मेशन मिल सके। अब फ्रेंड्स, हम बात करते हैं कि सीरियल नंबर का इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। सीरियल नंबर एक 16 डिजिट का नंबर जो कि हर कार्टन पे एक यूनिक यानी अलग रहता है, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं UID, unique identification number.
जो कि हर कार्टन्स इंडिविजुअल यानी ईच एवरी कार्टन्स पर डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। सो फ्रेंड्स, इसका जो इम्पोर्टेंट है वो अभी जब आप छाप रहे हो, बहुत से पर्सन जब हम बात करते हैं भाई सीरियल नंबर क्यों छापते हैं, तो लोग बोलते हैं ट्रैक एंड ट्रेस के लिए। आई होप कई बार आपने भी इंटरव्यू में इस वर्ड को यूज़ किया होगा या फिर लोगों के मुंह से सुना जरूर होगा जब कभी आप इंटरव्यू देने जा रहे हो कि भाई सीरियल नंबर का यूज़ क्या है। सो हम लोग इजीली बोल देते हैं भाई हम अपने प्रोडक्ट को ट्रैक करने के लिए। करेक्ट है, आप ट्रैक करने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन आपको क्या बेसिक फंडा पता है कि ट्रैक कब करना है, कैसे ट्रैक होता है? बहुत से पर्सन्स बोल देते हैं कि ये किस स्टेज में बन रहा है, हम उसको ट्रैक कर सकते हैं। नहीं, ये जो सीरियल नंबर आपको ईच एवरी कार्टन्स पे यानी ईच एवरी सोबॉक्स या सीपर पे आ, या सीपर में जो एग्रीगेशंस करके बंडल वाइज सीरियल नंबर आपको क्रिएट करके दे दिए जाते हैं ना, इनका बहुत मेजर यूज़ है इनका। लेकिन यूज़ जो है ना वो होता है बैच को रिकॉल करने के लिए। अब रिकॉल वर्ड यदि आपने सुना है तो अच्छा है, नहीं सुना है तो हम आप लोगों के लिए एक अच्छा सा वीडियो बना देंगे रिकॉल रिलेटेड, जिसमें आपको बताएंगे कि आखिर बैच रिकॉल कब होते हैं, क्यों होते हैं और क्या प्रोसीजर्स होती है बैच को रिकॉल करने की। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सिर्फ जानेंगे सीरियल नंबर से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं रिकॉल। अब फ्रेंड्स होता क्या है कि मान लीजिए कि कंपनी को पता चला कि मैंने आज से बैक मंथ है, पिछले महीने जो बैच एक बनाया था उसमें प्रोडक्ट मिक्सअप हो गया है या कुछ गलत मेडिसिन चली गई है, जो कि मैं इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ, यानी कंपनी बोलती है कि मैं इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ कि ये मेडिसिन गलत है, और इसके लिए वो प्रेस रिलीज करवाते हैं। उस कंट्री की जो भी अथॉरिटीज़ हैं, उस कंट्री के जो भी फार्मा ड्रग्स कंट्रोलर बोर्ड्स हैं, उनको इन्फॉर्म करती है लीगली, और वो बोलती है कि भाई मैं जो भी इसका फ़ाइन है मैं देने को तैयार हूँ, लेकिन ये जो मेरी मेडिसिन है रिकवर कर दो, मैं रिकवर करने को भी रेडी हूँ। इसमें कंपनी का बहुत सारा लॉसेस होता है, टाइम तो जाता ही है, पैसा भी जाता है, रेपुटेशन का भी इम्पेक्ट पड़ता है, बट इसमें उनका सबसे अच्छा ये रहता है कि कंपनी की रेपुटेशन खराब नहीं होती है, क्योंकि भाई उनने अपनी गलती एक्सेप्ट की है और वो अपने प्रोडक्ट को रिकवर कर रहे हैं। सो, अब उसमें करना क्या होता है कि वो क्या करते हैं कि ट्रैक करते हैं कि आखिर इस बैच में इस बैच में टोटल कितने कार्टन्स गए हैं और कितने कार्टन हमें रिकवर मिल गए हैं। अब रिकवर करने के लिए उन्हें कैसे पता चलेगा कि हमने किस डिस्ट्रीब्यूटर को कितने दिए हैं, किसको, जो आपका थर्ड पार्टी वेंडर्स है। मान लीजिए एक्स कंपनी ने यूएस में फाइव लैक्स कार्टन सप्लाई किए हैं। अब जो फाइव लैक्स है तो वो सीधी सी बात है कि किसी एक सप्लायर को तो नहीं देने वाले, वो क्या करेंगे उनके छोटे छोटे सब ग्रुप बनाएंगे, किसी को वन लैक्स दे दिया, किसी को टू लैक्स दे दिया, किसी को फिफ्टी थाउजेंड टेबलेट दे दिया, ऐसा उनका एक अलग अलग सब ग्रुप हो जाएगा। अब सप्लाई से जब वो रिकवर करेंगे तो कैसे ट्रैक करेंगे कि जिस पर्सन को दिया था उसी के पास एक कार्टन मिसिंग है।
यानी एग्जैक्ट कैसे पता करेंगे? तो वो क्या करेंगे, उनको स्कैन करेंगे। स्कैन करने के बाद उन्हें ये पता चलेगा कि इसमें किस नंबर का कार्टन नहीं रिसीव हुआ है। अब किस नंबर का कार्टन रिसीव नहीं हुआ है और कितने कार्टन रिसीव रिटर्न नहीं हुए हैं, ये तो पता चल गया कंपनी को। अब प्रॉब्लम ये है कि वो जो कार्टन है वो किस सीपर में था, वो पता चल जाएगा आपके एग्रीगेशन से, क्योंकि एग्रीगेशन में ये कंफर्म रहता है कि सीपर नंबर टेन में टोटल इस नंबर से लेके इस नंबर तक के कार्टन हैं। अब उन्हें ये भी पता चल गया कि ठीक है भाई, इस नंबर के सीपर से कार्टन मिसिंग आ रहा है। अब इस नंबर के सीपर को हमने किस डिस्ट्रीब्यूटर को दिया था वो उनसे कांटेक्ट करेंगे। और मोस्ट ऑफ कंट्रीज में जो मेडिसिन है विदाउट किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शंस के मेडिसिन को नहीं देते हैं, और देते हैं तो उनका डिटेल्स उनके पास होता है कि उस मेडिसिन का कंज्यूमर कौन है, इस महीने उनने कितनी मेडिसिन सप्लाई की, उनका रिकॉर्ड रहता है उनके पास। उस रिकॉर्ड से वो पता कर लेंगे कि भाई अभी इस इस कंज्यूमर्स के पास ये मेडिसिन है, तो वो उनको इन्फॉर्म करेंगे कि भाई यदि आपने ये मेडिसिन ली है तो प्लीज़ इसका यूज़ ना करें, इंजरी हो सकती है, जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही डेंजरस है। आप चाहें तो इसको रिटर्न सबमिट कर सकते हैं, जो भी आपका अमाउंट है आपको रिटर्न हो जाएगा। सो ये एक प्रोसीजर्स है जो कि बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है। इसमें क्लियरिटी और क्वालिटी इतनी बेटर हो गई है कि मार्केट से पूरा ज्यों का त्यों प्रोडक्ट आप रिटर्न कर सकते हो। सो, उस टाइम पे वर्क में आता है आपके सीरियल नंबर। आई होप कि मैंने जिस कॉन्सेप्ट से आपको समझा है, जिस तरीके से आपको समझाने की कोशिश की है कि आखिर सीरियल नंबर का यूज क्या है, वो आपको क्लियर हो गया होगा। यदि आपके सीरियल नंबर से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हैं सो आप हमें कमेंट कर सकते हो। यदि आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हो, बहुत से पर्सन्स के कांटेक्ट आते हैं, sir please provide contact number. Clicks ऐसा है कि हम हर पर्सन के साथ कांटेक्ट शेयर नहीं कर सकते क्योंकि ऑलरेडी मैं भी जॉब करता हूँ, मेरे पास भी बिजी शेड्यूल्स है, फैमिलीज़ को भी टाइम देना पड़ता है। इसके लिए यदि आपके कुछ भी डाउट्स हैं, कमेंट्स हैं, सो आप हमें इंस्टा पे, हमारे फेसबुक अकाउंट पे विजिट कर सकते हैं, वहाँ हमें एक मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। जो भी आपकी क्यूरीज होगी हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको एक बेटर हेल्प कर सकें। सो यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले हमारे लेटेस्ट वीडियोस आपको मिल सकें और हमारा कम्युनिकेशन ऐसे ही होता रहे।